मेरी अपनी सबकी है ये। मेरी अपनी सबकी है ये, आज ही नहीं कल की है ये, अपने हक अधिकार दिलाती। आपकी बातें आपकी बातें आपकी बातें आपकी बातें। हर मुश्किल का हल है सुझाती, जीने की एक राह दिखाती, अंधियारे में राह दिखाती। आपकी बातें आपकी बातें आपकी बातें आपकी बातें।
दर्शकों नमस्कार और आपका बहुत बहुत स्वागत दूरदर्शन छत्तीसगढ़ के सजीव प्रसारण कार्यक्रम आपकी बातें में। और कार्यक्रम की आज की इस कड़ी में हम जिस विषय पर बात करना चाह रहे हैं वो है मोर सपना मोर विकसित छत्तीसगढ़। और इस विषय पर चर्चा के लिए आज हमने अपने स्टूडियो में आमंत्रित किया है छत्तीसगढ़ विधानसभा के धरसीवां विधायक पद्मश्री अनुज शर्मा जी को। हम आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं सर। और अनुज जी, मैं अपनी बात यहीं से शुरू करूंगा कि आपकी सरकार ने कहा हमने बनाया है हम ही संवारेंगे, और छत्तीसगढ़ की जनता ने इतना वेलकम किया कि आपको सौंप दिया कि हाँ हमारे छत्तीसगढ़ को संवारिए। और आज अगर हम छत्तीसगढ़ की बात करें तो हमारा छत्तीसगढ़ अपनी सिल्वर जुबली के तारीख के करीब है, 24 साल का सफ़र तय कर चुका है। इस युवा छत्तीसगढ़ को और मोर विकसित छत्तीसगढ़ की जब हम बात करते हैं तो किस तरह से देखते हैं आप और क्या कुछ करना है छत्तीसगढ़?
देखिए, विकास एक सतत प्रक्रिया है। जब छत्तीसगढ़ राज्य बनाने की बात हुई थी तो हमारे तत्कालीन प्रधानमंत्री स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी जी ने यह निर्णय किया कि छत्तीसगढ़ राज्य का निर्माण किया जाए और उन्होंने छत्तीसगढ़ राज्य का निर्माण किया। और छत्तीसगढ़ राज्य बनने के बाद पंद्रह सालों तक एक स्थिर सरकार रही।
जी।
और उस स्थिर सरकार ने जो इंफ्रास्ट्रक्चर में काम किया, जो छत्तीसगढ़ के विकास के लिए काम किया, जैसा कि आपके कार्यक्रम का नाम है मोर सपना मोर विकसित छत्तीसगढ़, तो ये सिर्फ मेरा सपना कहने के बजाय हम सबका सपना है।
विकसित छत्तीसगढ़। हम्म।
और हर उस छत्तीसगढ़िया के पॉइंट ऑफ व्यू से आपने इस कार्यक्रम का नाम रखा है कि मोर सपना, हर छत्तीसगढ़िया का सपना है कि छत्तीसगढ़ विकसित छत्तीसगढ़ बने।
बिल्कुल।
और हमारी सरकार ने एक सुनियोजित तरीके से छत्तीसगढ़ के विकास का क्रम शुरू किया। आप देखिए कि आप नया रायपुर जब जाते हैं तो आपको इस सदी का एक नया शहर दिखाई देता है जो इस सदी के टेक्नोलॉजी के साथ, समय के साथ ग्रो करने वाला बड़ा शहर नजर आता है।
जी।
एक पूरे, एक पूरा का पूरा नगर या एक महानगर जिसे कह सकते हैं, जहां हर तरह की सुविधाएं हैं और सारी फैसिलिटीज हैं।
ऐसे ही छत्तीसगढ़ में अगर आप देखें, चाहे सड़कों के नेटवर्क की बात हो, रेल नेटवर्क की बात हो, या फिर खाद्यान्न को लेकर बात हो, या उद्योगों को लेकर बात हो, जब एक स्थिर सरकार आती है और एक विजन के साथ आती है, जैसा कि माननीय प्रधानमंत्री जी का विजन है कि आप भारत जो देश के किस नंबर की अर्थव्यवस्था था और आज कहाँ हम खड़े हैं, हम ग्यारहवें पायदान से आज पाँचवें पायदान पर आ गए। ये एक जब मजबूत इरादों वाले प्रधानमंत्री देश को मिलते हैं या मजबूत इरादों वाले नेतृत्व का जब देश के लिए काम करने का मौका मिलता है तो फिर वो इस तरह से फैसले आते हैं।
जी।
आज ही एक अच्छी खबर और आई है कि 1360 करोड़ रुपए माननीय प्रधानमंत्री जी ने छत्तीसगढ़ में रेलवे के डेवलपमेंट के लिए, रेलवे के विकास के लिए उन्होंने 1360 करोड़ रुपए की घोषणा की, जिसमें दो नए रेलवे स्टेशन भी बनेंगे।
जी जी। अनुज जी, आपने बहुत सही कहा कि विकास एक सतत प्रक्रिया है और इसमें जो है हर क्षेत्र में विकास बहुत ज़रूरी है, तब हम इससे पूर्ण विकसित छत्तीसगढ़ की बात कर सकते हैं। आपने प्रधानमंत्री जी की बात की तो हम आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि राज्य सरकार अपनी योजनाएँ तो बना ही रही है, केंद्र सरकार की जो योजनाएँ हैं उनके साथ कोलैबोरेट करते हुए, उनको लेते हुए, राज्य में उसको इम्प्लीमेंट करते हुए आने वाले समय में क्या कुछ छत्तीसगढ़ की बदलती हुई तस्वीर लोग देखेंगे?
देखिए, निश्चित तौर पर जब केंद्र में और राज्य में जो सरकारें हैं उनके बीच सामंजस्य अच्छा होता है, केंद्र की योजनाओं और राज्य की योजनाओं के बीच जब सामंजस्य होता है तो प्रदेश के विकास का एक बढ़िया मॉडल तैयार होता है। मैं उदाहरण के लिए एक, एक दो उदाहरण आपको दूँगा।
जी। जी।
जैसे नल जल योजना, माननीय प्रधानमंत्री जी ने यह निश्चय किया कि हर घर में साफ पीने का पानी हो और नल से हर घर में पानी मिले।
जी।
लेकिन आप देखेंगे कि छत्तीसगढ़ में जिस तेजी से काम होना था वो नहीं हो पाया। अब हमारी सरकार आई है और हमारी प्राथमिकता है कि उस योजना को जल्द से जल्द पूर्ण किया जाए। इसी तरह प्रधानमंत्री आवास की बात हो कि उन्होंने ये निश्चय किया है, ये उन्होंने संकल्प लिया है कि भारत में कोई भी कच्चे मकान में ना रहे, हर किसी के सर पे पक्का छत हो। इसलिए प्रधानमंत्री आवास योजना लेकर आए। उन परिवारों को जिनके पास पक्के मकान नहीं, उनको पक्का मकान दिलाने के लिए सरकार ने संकल्प लिया है। इन योजनाओं को नीचे जब ग्राउंड लेवल पे उतारने की बात होती तो राज्य सरकारों का बहुत महत्वपूर्ण रोल होता है।
जी।
और उस भूमिका में अब हमारी छत्तीसगढ़ की सरकार जो है, माननीय विष्णुदेव साय जी हमारे मुख्यमंत्री जी हैं, उन्होंने देखिए कि जो उन्होंने वादे किए थे उन्होंने तुरंत उन वादों पे अमल करना शुरू किया और सबसे पहले उन्होंने इन्हीं सब योजनाओं का जो क्रियान्वयन है वो उन्होंने शुरू किया, उसको रफ्तार दी। तो अब मुझे लगता है कि वो जो सामंजस्य है केंद्र और राज्य का, वो बेहतर होने के बाद जो आम जनता है उसे ज़्यादा से ज़्यादा लाभ मिलता है।
जी। अनुज जी, छत्तीसगढ़ के संदर्भ में जब हम आपसे बात कर रहे हैं तो एक तस्वीर जो छत्तीसगढ़ की है वो आदिवासी बहुल प्रदेश के रूप में है। चाहे हम बस्तर की बात कर लें, सरगुजा की बात कर लें, जशपुर की बात कर लें या गरियाबंद क्षेत्र की बात कर लें, वहाँ पर विकास की कुछ नई योजनाएँ जो अगर आने वाली हैं उस बारे में भी आप हमारे दर्शकों को बताएँ। दूसरी बात, जो बस्तर क्षेत्र की बात है, वहाँ अतिवाद की समस्या जो है उससे भी निजात लोगों को मिले और वो विकास वहाँ और तेज हो। ये नहीं कि वहाँ विकास नहीं हो रहा, विकास हुआ है, बहुत हुआ है, लेकिन और उसकी रफ्तार बढ़े, लोग जो बस्तर में रहते हैं वो एक निर्भय होकर के एक जीवन जिए और विकास के मुख्यधारा, क्या कुछ लगता है?
देखिए, छत्तीसगढ़ आदिवासी बाहुल्य प्रदेश है और इस प्रदेश में देखिए कि अब नेतृत्व एक आदिवासी नेतृत्व के पास है, इस प्रदेश का नेतृत्व। अगर आप देखें तो सरकार ने यह निश्चय लिया कि तेंदू पत्ता की कीमत बढ़ाई जाए। हमने घोषणा पत्र में कहा था, उसको हमने लागू करवाया। चरण पादुका की योजना थी। आप जाके देखिए दूरस्थ अंचलों में रहने वाले ऐसे बच्चे जो जंगलों में बहुत दूर के रहने वाले हैं, आज वहाँ के बच्चे आईएएस की परीक्षा लिख रहे हैं, आज वो आईआईटी में हैं, एनआईटी में हैं। ये सारी बातें हमारी सरकार के ध्यान में रही और उसके हिसाब से हम लोग काम करते आए हैं। दूसरी बात उठती है कि अतिवाद की बात आप कर रहे हैं नक्सल क्षेत्रों में, ये जो सुदूर अंचल जो है हमारा, वहाँ की बात आप कर रहे हैं। आप देखेंगे हमारी सरकार आने के बाद, हमारी ये नई सरकार आने के बाद जिस संख्या में लोगों ने आत्मसमर्पण किया है, जितने एनकाउंटर्स हुए हैं और जिस तरह से ये मुहिम चली है, माननीय गृह मंत्री जी भी इस प्रदेश के दौरे में थे, उन्होंने बहुत लंबी लंबी बैठकें ली हैं और एक प्लानिंग करके पूरे सुनियोजित तरीके से इस अतिवाद को ख़त्म करने की पूरी तैयारी है। और उन्होंने कहा है कि 2026 तक छत्तीसगढ़ से और देश में जो है ये नक्सलवाद, माओवाद जिसे कहते हैं, इसका खात्मा हो जाएगा।
अनुज जी, जब विकसित छत्तीसगढ़ का हम सपना देख रहे हैं और उस तरफ दिशा में हम बढ़ भी रहे हैं, आधारभूत आवश्यकताओं की अगर हम बात करें तो उसमें शिक्षा बहुत महत्वपूर्ण है और किसी भी क्षेत्र के विकास में शिक्षा का जो है वो पहला चरण बहुत वो है। शिक्षा के क्षेत्र में क्या कुछ अमूलचूल योजनाएँ हैं जो आने वाले समय में यहाँ के विद्यार्थियों को और एक बड़ा आकाश देंगे?
देखिए, सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि जो मैकाले ने जो शिक्षा पद्धति बनाई थी वो अंग्रेजों के शासन को चलाने के लिए उन्होंने बनाई थी। भारतीय प्रतिभाओं के अनुरूप वो शिक्षा पद्धति नहीं थी। उन्होंने हमारे शास्त्रों को, हमारे पुराणों को, उन्होंने हमारी पारंपरिक जो शिक्षा की पद्धति थी उससे हम भारतीयों को दूर करने का प्रयास किया, क्योंकि वो नहीं चाहते थे। भारतीयों ने जो विश्व गुरु के रूप में अपने आप को स्थापित किया था वो अपनी शिक्षा पद्धति के आधार पर किया था।
जी।
आप ये देखिए कि हमारे जो प्राचीन वैज्ञानिक थे, सुश्रुत चरक की अगर आप बात करें तो वो तो परछाई का ऑपरेशन कर दिया करते थे। आप इस, इससे बड़ा उदाहरण क्या होगा कि गणेश जी एक मानव शरीर पे एक हाथी का सिर, ये भी तो कहीं ना कहीं इस बात का द्योतक है कि तब ये टेक्नोलॉजी थी। आप चाहे हम लोग उड़न खटोले की बात करें, इस तरह की बातें पहले थी और इससे अंग्रेज़ों ने हमें दूर करने का प्रयास किया। जो भारतीयों का आत्मविश्वास, जो आत्मसम्मान था, उसे दबाने का प्रयास किया। इसलिए हमारी सरकार ने यह निश्चय किया है कि हमारे यहाँ राष्ट्रीय शिक्षा की जो नई नीति आई है, जो उसके तहत जो भारतीयता के साथ जो हमारा विकास है, वो जो हमारा सहज, जो हमारा नेचर है, जो हमारा नेचुरल इंस्टिंक्ट है, हम उसके साथ विकास करेंगे। एक बात। दूसरी बात, अभी स्कूलों में पीएम श्री स्कूल अभी शुरू हो जाएँगे, तो स्कूलों को अपग्रेड करने की तैयारी है। और एनपीए आने के बाद, नई शिक्षा प्रणाली आने के बाद अपने स्थानीय लैंग्वेज में और उसके साथ ही साथ अब जो लैंग्वेज का बैरियर होता था, एक पर्टिकुलर कोर्स होता था, अब बच्चे न सिर्फ पढ़ाई के साथ अपने आप को इस्टेब्लिश करेंगे व्यावसायिक रूप से कि वो किस तरह से एक प्रोफेशनल बन सकते हैं, वो उसकी शुरुआत कम एज से हो जाएगी। और ये शिक्षा पद्धति आने वाले समय में जो माननीय प्रधानमंत्री जी ने एक विज़न रखा है कि सन दो हज़ार सैंतालीस में जब हमारी आज़ादी के 100 वर्ष पूरे होंगे तो भारत सुपर पावर के रूप में विश्व में स्थापित हो, उस ओर ले जाने वाली ये शिक्षा पद्धति होगी। ये पीएम श्री स्कूल होंगे, प्रयास विद्यालय जो हमारी सरकार के हैं, ये सारी संस्थाएँ कहीं ना कहीं आने वाली पीढ़ी को तैयार करेंगी, विश्वगुरु भारत को बनाने में योगदान देने वाली पीढ़ी को तैयार करेंगी।
बिल्कुल सही कहा आपने। और निश्चित तौर पर जो पीएम श्री योजना है वो बहुत सराहनीय योजना है, क्योंकि उसके बारे में जितना भी कुछ पढ़ने को मिल रहा है अभी धीरे धीरे वो इम्प्लीमेंट भी हो रहा है। तो स्कूली शिक्षा का जो स्तर है वो बहुत ज़्यादा चमकने वाला है, बढ़ने वाला है और विद्यार्थियों को उससे बहुत। जब शिक्षा की बात चली है तो मैं थोड़ा उच्च शिक्षा की तरफ जाना चाहूँगा। आईटी सेक्टर की अगर हम बात करें तो उसकी एक कमी छत्तीसगढ़ में देखी जा रही है और यही वजह है कि यहाँ के बहुत सारे विद्यार्थी वो अभी भी बाहर जा रहे हैं, न सिर्फ शिक्षा प्राप्त करने के लिए बल्कि आईटी की मास्टरी लेने के बाद वो बाहर जॉब कर रहे हैं। आने वाले समय में जब हम पोर्ट मोर शिक्षित छत्तीसगढ़ की बात करते हैं, क्या लगता है एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म यहाँ के आईटी के विद्यार्थियों को मिलने वाला है?
निश्चित तौर पर हमारी सरकार ने इस बात का फैसला लिया है कि आईटी इंडस्ट्री के लिए एक बेहतर वातावरण यहाँ बने। जो हमारे यहाँ की प्रतिभाएँ हैं, जो प्रदेश से बाहर जाकर नौकरियाँ करती हैं, उनके लिए अभी आपने सुना भी होगा कि रायपुर, नया रायपुर में अब आईटी इंडस्ट्रीज़ के साथ एमओयू साइन हुआ है और उनको यहाँ आमंत्रित किया जा रहा है कि वो अपना इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करें और साथ ही साथ अब छत्तीसगढ़ से, नया रायपुर से वो अपने कंपनी को चलाएँ, ताकि यहाँ के जो प्रतिभाएँ हैं, छत्तीसगढ़ की जो प्रतिभाएँ हैं, उनको प्रदेश से बाहर ना जाना पड़े, उन्हें अपने प्रदेश में ही वो स्कोप मिले। आप देखिए शिक्षा के क्षेत्र में छत्तीसगढ़ में अगर देखें, आज रायपुर शहर में ट्रिपल आईटी है, भिलाई थोड़ी सी दूरी पे आईआईटी है, एमबीए आप यहाँ कर सकते हैं, आईआईएम है, एम्स है, एनआईटी है और कृषि के लिए भी बेहतर संस्थान है यहाँ पर।
जी जी।
तो अगर आप देखेंगे तो सभी क्षेत्रों में एचएनएलयू है। तो इस तरह से शैक्षणिक क्षेत्र में सभी तरह के संस्थान रायपुर में और छत्तीसगढ़ में हैं, जिसका लाभ इन युवाओं को ज़रूर मिलेगा जो शिक्षा के क्षेत्र में बेहतर शिक्षा अर्जित करना चाहते हैं।
तो अनुज जी, मोर सपना मोर विकसित छत्तीसगढ़, इस विषय को लेकर के हमारी ये चर्चा जारी रहेगी। दर्शकों, यहाँ पर एक छोटा सा विराम ले रहे हैं, विराम के बाद तुरंत हाजिर होते हैं।
ठीक है।
छत्तीसगढ़ के ऐतिहासिक धरोहर, पुरातत्व, कला और संस्कृति का आपसे परिचय कराता है हमारा कार्यक्रम हमर चिन्हारी। इसमें हम मुखातिब होते हैं ऐतिहासिक धरोहर, पुरातत्व, कला और संस्कृति के क्षेत्र में विशेष कार्य करने वाली शख्सियतों से। तो देखना ना भूलें कार्यक्रम हमर चिन्हारी, माह के प्रत्येक शनिवार को शाम छह बजे दूरदर्शन छत्तीसगढ़ में।
देखो जानो संगवारी सुघर हमर चिन्हारी।
दर्शकों, विराम के बाद एक बार फिर हम हाजिर हैं। आप देख रहे हैं आपका अपना पसंदीदा कार्यक्रम आपकी बातें, और कार्यक्रम की आज की इस कड़ी में हम बात कर रहे हैं मोर सपना मोर विकसित छत्तीसगढ़। हमारे साथ हैं छत्तीसगढ़ विधानसभा धरसीवां क्षेत्र के चिर युवा और पद्मश्री अनुज शर्मा जी। अनुज जी, एक बार फिर आपका बहुत बहुत स्वागत। हम ब्रेक पर जाने से पहले बहुत सारी बातें कर रहे थे, शिक्षा के क्षेत्र की बात हुई, नया रायपुर के संबंध में बात हुई। अब मैं आपसे एक बात ये पूछना चाहूँगा, आप अनुज शर्मा यहाँ के एक आइकॉन हैं युवाओं के लिए, कला के क्षेत्र में आपकी अपनी पहचान है, आप पद्मश्री से भी नवाजे गए हैं और लोग आपको देखते हैं तो बहुत सारे इंस्पायर होते हैं लोग, किस तरह से आप आगे बढ़ रहे हैं लगातार। कला संस्कृति की अगर मैं छत्तीसगढ़ की बात करूं, यहाँ के फिल्मी डेवलपमेंट की अगर मैं बात करूं, तो आने वाले मोर विकसित छत्तीसगढ़ में क्या कुछ योजना है?
देखिए, किसी भी देश की पहचान, उसके विकास की पहचान होती वहाँ की संस्कृति, कि वहाँ का साहित्य, वहाँ की संस्कृति कितना संपन्न है, इस बात से किसी विकसित देश की असल जानकारी मिलती है। अगर आप सांस्कृतिक तौर पर और अगर आप अपनी परंपराओं से प्यार करने वाले देश नहीं तो आप मजबूत देश नहीं कहे जाते हैं। छत्तीसगढ़ में हमारी अपनी एक सांस्कृतिक और पारंपरिक अपनी एक विरासत है और बहुत गर्व करने वाली विरासत है हमारी।
बिल्कुल।
तो छत्तीसगढ़ की कला परंपराओं को सहेजने का काम निश्चित तौर पर हमारी सरकार करेगी और दृढ़ संकल्पित है इस बात के लिए।
उसके लिए अलग अलग कदम उठाए जा रहे हैं। इसके साथ ही साथ फ़िल्म को लेकर आपने बात कही।
जी।
फ़िल्म विकास निगम की स्थापना हमारे पूर्ववर्ती सरकार जो थी, यानी जो भारतीय जनता पार्टी की और सरकार थी, हमारी पार्टी की, तब डॉक्टर रमन सिंह जी ने फ़िल्म विकास निगम की घोषणा की थी।
जी।
उसके बाद विगत पाँच सालों में इस पर कोई काम नहीं हो पाया, लेकिन अब हमारी सरकार ने निश्चय लिया है कि जो फ़िल्म विकास निगम के जो फ़ायदे हैं वो फ़िल्म फर्टिनिटी को मिले, वो चाहे उनको सब्सिडी के रूप में हो, ट्रेनिंग के रूप में हो, फ़िल्म फेस्टिवल के रूप में हो, स्टूडियोज़ के रूप में हो, लोकेशंस के रूप में हो, जितने भी तरीके हो सकते हैं जिनसे छत्तीसगढ़ में फ़िल्म का व्यवसाय फले फूले।
जी।
अब दुनिया बहुत छोटी हो गई और फ़िल्म मेकिंग पहले से ज़्यादा आसान हो गया है। बहुत सारी प्रतिभाओं को अब अलग अलग तरह के मंच मिलने लगे हैं। तो अब वीडियोस बनाने वाले, अब फ़िल्म बनाने वाले, सोशल मीडिया के लिए रील्स बनाने वाले, ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनकी प्रतिभाओं से अब दुनिया वाकिफ हो चुकी है।
जी।
तो ऐसी प्रतिभाओं को बेहतर अवसर मिले, उसके लिए सरकार निश्चित तौर पर मज़बूत कदम उठाए उठाएगी और उठाने जा रही है बहुत जल्द।
अनुज जी, आपने बहुत अच्छी बात बताई और ये बिल्कुल सही है कि हमारे जो छत्तीसगढ़ के कलाकार हैं, सोशल मीडिया के साथ जुड़े हुए फिल्मी कलाकार जो हैं, कला संस्कृति से जुड़े हुए कलाकार हैं, उनको एक राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय मंच मिला है और आज हमारे छत्तीसगढ़ की संस्कृति वहाँ तक पहुँच रही है। मैं इस बात में ये भी जोड़ना चाहूँगा कि इसके साथ साथ जो यहाँ के युवा हैं उनको रोज़गार भी मुहैया हुआ है। बहुत बहुत सारे जब कला के क्षेत्र में काम होते हैं तो रोज़गार। मैं इसी बात पर अब आपसे और करना चाहूँगा कि यहाँ का जो युवा है उसको रोज़गार के और अवसर बढ़े, चाहे वो पर्यटन के क्षेत्र की बात हो, होटल उद्योग की बात हो, तो उनको वो आकाश किस तरह से मिल सकता है आने वाले समय में?
देखिए, हमारे यहाँ प्रदेश में और केंद्र सरकार में जो तालमेल है उसका सबसे बड़ा फायदा मिलने वाला है युवाओं को पर्यटन के क्षेत्र में। केंद्र सरकार की योजना है जो ऐसे बड़े धार्मिक स्थल हैं उनको डेवलप किया जाए। आप देखेंगे काशी का आप रूप बदल चुका है, आप देखेंगे उज्जैन का रूप बदल चुका है।
जी।
ऐसी छत्तीसगढ़ के जो धार्मिक स्थल हैं जहां बड़ी संख्या में लोग आते हैं अपनी आस्था के साथ, ऐसे केंद्रों को डेवलप करने का केंद्र सरकार के सहयोग से हमारी राज्य सरकार काम करेगी। और निश्चित तौर पर जब कोई एक केंद्र बड़ा पर्यटन क्षेत्र बनता है तो वहां अलग अलग काम में युवाओं को नए बिजनेस, नए उद्योग, नए आ, काम के लिए उनको अवसर मिलता है कि वो नए रोजगार के साधन अर्जित कर पाते हैं और न सिर्फ खुद अर्जित करते हैं, औरों को भी दे पाते हैं। तो अलग अलग अवसर मिलेंगे नए युवाओं को जब इस तरह के पर्यटन केंद्रों की संख्या में वृद्धि होगी।
जी।
तो मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले समय में पर्यटन एक बड़ा रोजगार का माध्यम बनेगा युवाओं के लिए।
जी। अनुज जी, एक महत्वपूर्ण बात ये भी कि जो हमारे छत्तीसगढ़ की खेल प्रतिभाएं हैं, इनको अभी भी राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय मंच पर वो जगह नहीं मिल पा रही है जिस हिसाब से हम यहाँ पर प्रतिभाओं को देखते हैं। तो इनको राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर तक पहुँचाने के लिए खेल के क्षेत्र में प्रदेश सरकार अपनी तरफ से और केंद्र सरकार के माध्यम से क्या कुछ करने की सोच रही है?
आपका बहुत सुंदर सा सवाल है। आज मैं जिस कार्यक्रम से यहाँ आ रहा हूँ वो था आज खेल अलंकरण समारोह था। ऐसी प्रतिभाओं को आज सम्मानित किया गया जिन्होंने खेल के लिए, छत्तीसगढ़ के लिए, जिन्होंने खेल की दुनिया में छत्तीसगढ़ का नाम रोशन किया है। ये सम्मान समारोह कुछ वर्षों से आयोजित नहीं हो रहे थे, इन बातों का अभाव था, बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर का अभाव था।
जी।
अभी मैं क्योंकि एक विधायक के तौर पर काम कर रहा हूं, मैं अपने विधानसभा क्षेत्र में भी अभी काफ़ी सारी खेल सुविधाओं को मैं एक विस्तार देने वाला हूं। आज उन पे भी हमने बड़ी बड़ी लंबी चर्चा की और उसका प्रस्ताव भी हमने भेजा है। हमारी सरकार ये जानती है कि युवा आज अगर नशे से दूर जा सकते हैं तो उसका सबसे बड़ा माध्यम खेल हो सकता है। तो सरकार का पूरा ध्यान है कि खेल को कैसे बढ़ावा दिया जाए, जिसकी एक बानगी मैंने आपको बताई कि आज ही खेल अलंकरण समारोह से मैं शामिल होकर यहाँ आ रहा हूँ।
जी।
तो हमारा बिल्कुल साफ इरादा है कि छत्तीसगढ़ में खेल सुविधाओं का विस्तार होना चाहिए, यहाँ पर बच्चों को बेहतर सुविधाएँ मिलनी चाहिए जिससे वो राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर सके और इस प्रदेश का नाम रोशन कर सके मेडल जीतकर।
जी अनु जी, ये बहुत अच्छी बात है और ये बहुत सिर्फ बात ही नहीं, एक बहुत बड़ी आवश्यकता भी है कि यहाँ की जो खेल प्रतिभाएं हैं वो आगे जा सकें, उसके लिए उनको माकूल माहौल मिले, उनको प्रशिक्षण मिले। तो मैं समझता हूँ कि न सिर्फ शहरी क्षेत्रों पर, ग्रामीण अंचल में भी, बस्तर की बात करें, वहाँ से जशपुर की बात करें, हम सरगुजा की बात करें, वहाँ पर बहुत सारी प्रतिभाएं हैं जिनको हम आगे ला सकते हैं और वो आने वाले समय में न सिर्फ प्रदेश के लिए बल्कि देश के लिए भी बहुत नाम रोशन करने वाली बात करेंगे। अब मैं आपसे एक चीज़ ये जानना चाहूँगा कि प्रदेश सरकार अपनी योजनाओं से, केंद्र सरकार की योजनाओं के साथ मिलते हुए, उनको लाते हुए, इम्प्लीमेंट करते हुए बहुत कुछ करने की सोच रही है, जैसा आपने अभी अपनी सब चर्चा में बताया भी। यहाँ के नागरिकों की अगर मैं बात करूँ तो उनसे क्या अपेक्षा की जाती है कि उनका सहयोग भी ज़रूरी है। मैं आपके लिए कुछ कर रहा हूँ, लेकिन ये सार्थक तभी होगा जब आप मेरे साथ मिल के चलें। तो ये इस बात पर मैं जानना चाहूँगा, आप क्या कहना चाहेंगे छत्तीसगढ़ के लोगों से कि वो आने वाले समय में मोर विकसित छत्तीसगढ़ के सपने को साकार करने में किस तरह से योगदान दें?
देखिए, पूरे देश में अगर धान की सबसे ज़्यादा कीमत मिलती है तो वो छत्तीसगढ़ में मिलती है, इकतीस सौ रुपये प्रति क्विंटल। अगर आप देखें, हर विवाहित महिला को महतारी वंदन योजना के अंतर्गत एक हज़ार रुपया मासिक प्राप्त होता है। तो हर परिवार को सशक्त बनाने के लिए हमारी सरकार कृत संकल्पित है। जनता का सहयोग ये चाहिए कि उन्हें भी अपने प्रदेश, अपने राज्य के विकास में सहभागी होना ज़रूरी है कि वो कैसे अपने प्रदेश को बेहतर बना सकते हैं, कैसे बेहतर वातावरण बना सकते हैं। इस पे जनता का साथ और सहयोग बिल्कुल ज़रूरी है कि योजनाओं का पूरा लाभ लें और उससे अपना, अपने परिवार का विकास करें।
जी।
और कहीं ना कहीं जब एक परिवार का विकास होता है तो वो विकास वो विकास समाज का विकास होता है और समाज का जब विकास होता है तो आपके क्षेत्र का, आपके राज्य का विकास होता है, आपके देश का विकास होता है। शिक्षा बच्चों को स्कूलों में ज़रूर भेजें, मेडिकल फैसिलिटीज़ का पूरा लाभ उठाएँ, क्योंकि अब हर किसी का इलाज अच्छे से होता है। कई बार ऐसा होता है कि हम अवेयर नहीं रहते हैं, जागरूक नहीं रहते हैं और जो योजनाएँ हैं उसका हम लाभ नहीं उठा पाते, इसकी वजह से हम परेशानियों में फंस जाते हैं।
जी।
तो मैं आप सभी से ये भी कहना चाहता हूँ कि आप अपने अधिकारों और साथ ही साथ अपने कर्तव्यों के लिए भी जागरूक रहें, ताकि हम सब मिलके मोर सपना के छत्तीसगढ़ यानी एक बेहतर छत्तीसगढ़ बनाने में हम सब अपना योगदान दे पाएँ।
बहुत अच्छी बात आपने कही है अनुज जी, और बहुत ज़रूरी बात भी है सिर्फ कि जब तक लोग उससे नहीं जुड़ेंगे, जब तक वो जागरूक नहीं होंगे, जब तक उनके लिए जो योजनाएँ आ रही हैं उसकी वो जानकारी लेकर उसका लाभ नहीं लेंगे, तो विकास की ये जो यात्रा है ये अवरुद्ध हो जाएगी, आगे नहीं बढ़ पाएगी। मैं कार्यक्रम के लगभग अंतिम पड़ाव पर हूँ और आपसे चलते चलते यही एक बार और चाहूँगा कि छत्तीसगढ़ के सपने को, मोर विकसित छत्तीसगढ़ के सपने को पूरा करने में हम सबको मिलकर के जो प्रयास करने हैं उसको किस तरह से एक अंतिम तौर पर हम देख सकते हैं कि हमको सबको ये करना है और अपना पूरा छत्तीसगढ़ जो है, जैसे दो हज़ार सैंतालीस में प्रधानमंत्री जी की एक सपना है कि पूर्ण विकसित राष्ट्र, तो क्यों ना हम दो हज़ार सैंतालीस तक पूर्ण विकसित छत्तीसगढ़ का जो सपना है वो साकार करें।
देखिए, पूर्ण विकसित भारत तब तक नहीं बन सकता जब तक पूर्ण विकसित छत्तीसगढ़ नहीं बनेगा। और पूर्ण विकसित छत्तीसगढ़ बनाने के लिए सबसे ज़रूरी है कि हम जो भी काम करते हैं, हो सकता है हम एक किसान हो तो हम किसानी बेहतर बेहतर तरीके से करें, कृषि बहुत बेहतर तरीके से करें, उन्नत तकनीक के साथ करें, वहाँ जो स्कोप है, वहाँ जो संभावना है उनको ध्यान में रखते हुए हम अपना काम करें। अगर हम किसी नौकरी में हैं तो हम अपनी नौकरी में अपने जॉब को बहुत ईमानदारी के साथ करें। हम अगर स्पोर्ट्स पर्सन हैं तो बहुत ईमानदारी के साथ अपने प्रदेश के लिए, अपने देश के लिए खेलें। बस हम सबको ये भावना रखने की ज़रूरत है कि हम जिस भी काम को कर रहे हैं अपने देश के, अपने प्रदेश के, अपने परिवार के, अपने विकास के लिए कर रहे हैं, एक समृद्ध भारत बनाने के लिए, एक पूर्ण विकसित भारत बनाने के लिए कर रहे हैं, इस भावना की ज़रूरत है। और हम सब ये चाहते हैं, हर भारतवासी भारतवासी ये चाहता है। और निश्चित तौर पर दो हज़ार में हम पूर्ण विकसित भारत बनेंगे, निश्चित तौर पर बनेंगे, क्योंकि सभी ने यह संकल्प ले लिया है।
अनुज जी, मोर सपना मोर विकसित छत्तीसगढ़, इस विषय को लेकर के आपने यहाँ स्टूडियो में आकर हमारे दर्शकों से जो सीधे संवाद किया उसके लिए हम आपके बहुत बहुत आभारी हैं, आपको बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं। और दर्शकों, आपसे सिर्फ यही कहेंगे कि कार्यक्रम की अगली कड़ी में एक बार फिर एक महत्वपूर्ण विषय के साथ आपसे होगी आपकी बात। तब तक के लिए नमस्कार।
सबकी है ये, मेरी अपनी सबकी है ये, आज ही नहीं कल की है ये, अपने हक अधिकार दिलाती आपकी बातें, आपकी बातें, आपकी बातें।